Hello friends, good morning, welcome to SafaltaMantra. दोस्तों, आज सुबह की करंट अफेयर की क्लास में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, सुबह की क्लास में हम लोग कवर करते हैं करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो दोस्तों, आज डेट है 14 मार्च। आज की क्लास में आपको मिलेंगे 14 मार्च से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। एक एक क्वेश्चन को देखिएगा, समझिएगा और आंसर जरूर करिएगा। देखिएगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। पूरी व्याख्या के साथ हम लोग एक एक क्वेश्चन को देखेंगे और याद करते चलेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप लोग पहली बार जुड़ रहे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के पुरानी क्लासेस को जरूर देखिएगा ताकि आपके सभी क्वेश्चंस डेली के डेली कवर होते रहें। चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, भारत को ग्लोबल एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स 2020 में कौन सा स्थान मिला? तो दोस्तों, ये एक इंटरनेशनल एनिमल, एनिमल एजेंसी के द्वारा जारी किया गया इंडेक्स है, सूचकांक है, जो कि ग्लोबल एनिमल प्रोटेक्शन यानी कि विश्व में एनिमल जानवरों की, अ, प्रोटेक्शन को लेकर जारी किया गया इंडेक्स है। इसमें भारत को कौन सा स्थान मिला ये आपको बताना है। तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें आपको, अ, भारत को दूसरा स्थान मिला है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि इसमें कुल मिलाकर के 50 देशों का एक सर्वे किया गया था, 50 देशों ने हिस्सा लिया था और इन 50 देशों में सबसे सही हालात में यानी कि पहले नंबर पर बात की जाए तो स्वीडन वगैरह की है और इसका सेकंड नंबर पर आपका दूसरे नंबर पर भारत, इसके साथ ही यूके और एक दो अन्य देश भी रहे दूसरे नंबर पर एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स में। याद रखिएगा, इंडेक्स आपको बार-बार बता रहे हैं, एक दो अंक के 100% पूछे जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, किस सरकारी संस्था की प्रयोगशाला ने जाली पासपोर्ट और दस्तावेजों की जांच के लिए नई इंक खोजी है? यानी एक नई स्याही की खोज कर ली गई है जिससे कि जाली पासपोर्ट, दस्तावेज और साथ ही साथ नोटों के बारे में भी जानकारी मिल जाएगी कि ये जाली है या फिर असली है। तो इनमें से कौन सी संस्था है हम लोग जिसकी बात कर रहे हैं? तो दोस्तों ये सरकारी संस्था जिसका नाम है दोस्तों सी एस I R. आपको पता होगा एक सरकारी संस्था, इसके अंतर्गत ही ये नई स्याही की खोज की गई है जो कि मुख्य रूप से आपके जाली, जितने भी जाली ऑनलाइन जाली पासपोर्ट या सरकारी दस्तावेज होते हैं उन सभी से संबंधित इंपॉर्टेंट आपको सही जानकारी मिलती रहेगी। चलिए बढ़ते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन की ओर। जल प्रबंधन प्रक्रियाओं में सुधार लाने के लिए किस राज्य ने वर्ल्ड बैंक से ऋण लिया? तो दोस्तों जल प्रबंधन की प्रक्रिया यानी कि जल प्रबंधन से संबंधित कार्यक्रमों में सुधार लाने के लिए किस प्रकार से जल को सुधारा जाए, इसको लेकर के केंद्र सरकार ने एक राज्य के साथ मिलकर के वर्ल्ड बैंक से ऋण लिया है ताकि इस प्रकार की प्रक्रियाओं में सुधार लाया जाए। तो ये कौन सा राज्य है, किसकी हम लोग बात कर रहे हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों B number option, Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में हाल ही में वर्ल्ड बैंक से ऋण लिया है जो कि जल प्रबंधन पर मुख्य रूप से आधारित है। तो इसका आपका दोस्तों बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा थर्ड नंबर क्वेश्चन का। चलिए बढ़ते हैं हम लोग फोर्थ नंबर क्वेश्चन की ओर। भारत सरकार ने किस योजना के तौर तरीके को निर्धारित करने के लिए एक समिति का गठन किया है? तो दोस्तों भारत सरकार ने अपनी एक सरकारी योजना जो कि सरकार के द्वारा ही चलाई जा रही है, इस पर जो नई योजना है जो कि तो इस पर जो कार्यक्रम निर्धारित किए जा रहे हैं, जो भी किया जाएगा उसको लेकर एक समिति का गठन किया गया ताकि पूरी प्रक्रिया सटीक ढंग से चलती रहे। तो ये किस योजना की हम लोग बात कर रहे हैं? अभी हमने आपको कुछ दिन पहले ही बताया था, भारत सरकार ने एक किसान रेल चलाने की घोषणा की है। ये किसान रेल का मतलब क्या है दोस्तों? तो आपको बता दें, किसान रेल एक ऐसी ट्रेन होगी जो कि किसानों से संबंधित अनाज, उनके जितने भी बेचने वाले सामग्री होगी, उन सभी को इस रेल में ले जा करके एक स्थान से दूसरे स्थान तक यानी कि बड़ी मंडी तक पहुंचाने में मदद मिलेगी। मुख्य रूप से किसानों को लाभान्वित करने के लिए चालू की गई एक रेल सेवा है। इसकी गठन को लेकर इसके कार्यक्रमों को, तौर तरीकों को निर्धारित करने के लिए एक समिति का गठन किया गया है। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। एक क्वेश्चन और है दोस्तों, इसी से संबंधित है। किसान रेल में एक अलग से रेफ्रिजरेशन का पूरा बोगी लगाई जाएगी जो कि जो ऐसे सामान हो जो खराब हो सकते हैं उन सामानों को जल्दी पहुंचाने के लिए और बिना खराब हुए पहुंचाने के लिए रेफ्रिजरेशन का भी एक बोगी किसान रेल में लगाई जाएगी, याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किस बैंक ने सभी बचत खातों के लिए न्यूनतम बैलेंस राशि की आवश्यकता को समाप्त कर दिया है? तो दोस्तों सबसे पहले आपको पता होना चाहिए न्यूनतम बैलेंस राशि। अभी तक आप लोगों को अकाउंट खोलने के लिए मिनिमम बैलेंस चाहिए होता था कि इससे कम में आप इस बैंक में अकाउंट नहीं खोल सकते हैं। मुख्यतः आपने ये प्राइवेट बैंक्स में ज़्यादा देखा होगा, लेकिन सरकारी बैंक में भी इस प्रकार की कुछ लिमिटेशंस लगाई गई थी। लेकिन अभी हाल ही में इस प्रकार के सेविंग अकाउंट्स के लिए इस न्यूनतम बैलेंस की राशि को एक बैंक ने समाप्त कर दिया है। ये कौन सी बैंक है? तो आप लोग सटीकता से आंसर दे सकते हैं, बता सकते हैं कि State Bank of India SBI की हम लोग बात कर रहे हैं, जिसने कि अभी हाल ही में न्यूनतम बैलेंस राशि की आवश्यकता को समाप्त कर दिया है। इसके पहले बड़े राज्यों, बड़े शहरों के लिए तीन हज़ार, छोटे शहरों के लिए दो हज़ार और उससे ग्रामीण क्षेत्रों के लिए एक हज़ार मिनिमम बैलेंस होना अनिवार्य था प्रत्येक बैंक अकाउंट में, अन्यथा इससे कम होने पर आपके अकाउंट से कुछ ना कुछ धनराशि माइनस कर ली जाती थी। तो ये आपके एसबीआई ने इस प्रकार की सेवाओं को समाप्त कर दिया। साथ ही साथ M S S M S service के लिए भी जो चार्जेस लगते थे उनको भी माफ़ कर दिया है, उनको भी बंद कर दिया है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन अगला दिया गया दोस्तों, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट EIU द्वारा अभी जारी की गई एक इंडेक्स जिसका कि नाम है समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2020, इसमें भारत को कौन सा स्थान मिला? बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचकांक में से एक है। तो समावेशी इंटरनेट सूचकांक यानी कि इंक्लूसिव इंटर, इंटरनेट इंडेक्स 2020, जो कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट एक संस्था है, इसके द्वारा जारी किया जाता है। तो इसमें आपको बताना भारत को कौन सा स्थान मिला। तो दोस्तों इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी की गई समावेशी इंटरनेट सूचकांक में भारत को छियालीसवां स्थान मिला है। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों इसमें कुल देशों की बात की जाए तो 100 देशों ने हिस्सेदारी ली थी, 100 देशों ने पार्टिसिपेट किया था, जिसमें कि पिछले वर्ष भारत की स्थिति सैंतालीसवें नंबर पर थी। एक अंक एक स्थान नीचे उतरकर अब छियालीसवें नंबर पर आ चुका है। ये आपका इंटरनेट क्षेत्र से संबंधित सूचकांक है। साथ ही साथ दोस्तों इसमें तत्परता से संबंधित यानी कि कार्य करने की जो तीव्रता होती है उसमें भारत को बारहवां स्थान दिया गया है। दोनों ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मुख्य रूप से आपको याद रखना 100 देशों में भारत का छियालीसवां स्थान 2020 के इस इंडेक्स में आया है। जल्दी आप लोगों के लिए सभी इंडेक्स की एक अलग से क्लास लेकर आएंगे और पूरा आपका रिवीजन भी कराया जाएगा। आप लोग क्लासेस को अधिक से अधिक संख्या में देखना प्रारंभ कर दीजिए। आपकी शाम की क्लास जो कि सीटेट SuperTET पर आधारित है वो भी स्टार्ट हो चुकी है, तो अगर आप लोग क्लासेस को नहीं देख रहे हैं तो ज़रूर देखिएगा और अंत में आपसे जो क्वेश्चन पूछते हैं उसका आंसर भी ज़रूर करिएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नाना शंकर सेठ के नाम पर रखे जाने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश सरकार की तर्ज पर अभी हाल ही में एक अन्य राज्य ने अपने स्थानों के, अपने शहरों के, अपने रेलवे स्टेशंस के नाम बदलने का निर्णय लिया है। तो दोस्तों ये कहाँ की सरकार है? सेवन नंबर क्वेश्चन है। हम लोग बात कर रहे हैं महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र की सरकार के अंतर्गत मुंबई सेंट्रल का नाम बदलकर शंकर सेठ जी के नाम पर रखा जा रहा है। ये एक बहुत ही प्राचीन पुराने लगभग उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन अठारह सौ पचास के आसपास के व्यक्ति हैं जो कि जिन्होंने भारतीय रेल में को भारत में लाने के लिए काफ़ी मशक्क़त की थी और ये मुंबई के ही निवासी हैं, इसलिए इनका इनके नाम पर मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर रखे जाने की घोषणा की गई है। याद रखिएगा। इसके पहले हमने आपको औरंगाबाद एयरपोर्ट का नाम भी बताया था, उसका नाम रखा गया था छत्रपति संभाजी महाराज एयरपोर्ट। याद रखिएगा, दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और महाराष्ट्र सरकार से ही संबंधित है, नाम बदलने से संबंधित, तो मुंबई सेंट्रल का नाम बदला गया है। अगले बढ़ते हैं हम लोग एट्थ नंबर क्वेश्चन की ओर। किस अंतर्राष्ट्रीय कंपनी ने भारत में प्रगति नामक अपनी कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी CSR पहल शुरू की है? तो दोस्तों ये आपकी कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पहल जो है ये मुख्य रूप से महिलाओं पर आधारित है। महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए प्रारंभ की गई एक प्रगति पहल की प्रगति नामक एक पहल है जो कि प्रमुख रूप से महिलाओं को समाज में आगे बढ़ाने के लिए लागू की जा रही है। अंतर्राष्ट्रीय कंपनी कौन है, इसका नाम क्या है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों फेसबुक। फेसबुक ने भी हाल ही में अपनी पहली सीएसआर प्रगति नामक पहल शुरू की है जो कि भारत में ही शुरू की गई, इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, महिलाओं पर आधारित है। प्रत्येक चीज़ आपकी क्लियर हो गई होगी। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। मार्क जुकरबर्ग जो हैं वो फेसबुक के सीईओ और संस्थापक हैं, फाउंडिंग मेंबर हैं, याद रखिएगा मार्क जुकरबर्ग। आगे बढ़ते हैं हम लोग नाइन नंबर क्वेश्चन पर। हाल ही में नूपुर कुलश्रेष्ठ किस विभाग की उप महानिरीक्षक डीआईजी के रूप में पदोन्नत होने वाली पहली महिला बनी है? पहली महिला है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुलिस से संबंधित सभी एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आपको 100% देखने को मिलेगा। तो आपको बताना है नूपुर कुलश्रेष्ठ जी अभी हाल ही में किस विभाग में चुनी गई हैं डीआईजी के तौर पर। तो नाइन नंबर क्वेश्चन और इसका आपका दोस्तों ए नंबर ऑप्शन है। भारतीय तटरक्षक बल जो होता है इसमें उप निरीक्षक के रूप में इनको अभी प्रमोशन मिला है, जो कि पहली ऐसी महिला हुई है इस पद तक पहुंचने वाली। तो नाइन नंबर क्वेश्चन का आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको क्लासेस समझ में आ रही होंगी। अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो नीचे आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी हमारी प्लेलिस्ट का लिंक दिया होगा, जिसमें लगभग आपको 50 से 60 क्लासेस सिर्फ और सिर्फ करंट अफेयर की अलग से दी गई। इसके अलावा सीटेट और सुपर टेट की क्लास शाम को 6 बजे डेली चलती रहेगी। आप लोग उस क्लास को भी अधिक से अधिक संख्या में देखिएगा, क्योंकि दोस्तों उसके लिए भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस ढूंढ कर लाना काफ़ी मेहनत का काम होता है। तो आपको सिर्फ क्लास को देखना है और शेयर करना है। टेन नंबर क्वेश्चन है, किस देश ने हाल ही में सोलर रिसीवर ट्यूब टेक्नोलॉजी विकसित की है? तो दोस्तों ये सोलर रिसीवर ट्यूब टेक्नोलॉजी सौर ऊर्जा पर आधारित है। एक टेक्नोलॉजी आपने देखा होगा, सोलर प्लेट्स लगाई जाती हैं छतों पर, उनमें एक प्रकार का ट्यूब लगाने से उसकी जो क्षमता है वो बढ़ जाती है, साथ ही साथ जो उसकी एनर्जी को जोड़ने की, एनर्जी को लाने की पावर है वो भी बढ़ जाती है। ये सोलर रिसीवर ट्यूब टेक्नोलॉजी जो है अभी भारत में ही विकसित की गई है। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन, भारत में सौर ऊर्जा से संबंधित विविधताओं को देखते हुए, भारत के मौसम को देखते हुए इस रिसीवर ट्यूब टेक्नोलॉजी को डेवलप किया गया है। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग इलेवन नंबर क्वेश्चन की ओर, बिल्कुल एंड की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं। क्लास पसंद आ रही हो, क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हों तो एक बार कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय पर्वतारोही भावना डेहरिया ने होली के अवसर पर किस देश की सबसे ऊंची पर्वत चोटी माउंट कोसिक्यूस्को को पर झंडा फहराया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन अब आपसे कितना घुमाकर पूछ दिया गया है, आपको बताना ये आपकी माउंट कोसियुस्को जो चोटी है, सबसे ऊंची चोटी है किस देश की है। चूंकि ये क्वेश्चन जीएस का है, लेकिन बात कब की है, अभी हाल ही की है, जहां पर भावना डेहरिया ने अपना झंडा फहराया है होली के अवसर पर। तो ये किस देश की बात हो रही है? चारों ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों इलेवन नंबर क्वेश्चन का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, ऑस्ट्रेलिया की है माउंट, माउंट कोसियुस्को जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, आप लोगों को पता होना चाहिए, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कोरोना वायरस काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है, जिसको लेकर राज्य सरकारों ने छुट्टियां घोषित कर दी हैं। अन्य अपनी तरफ से भी आप लोग पहल करते रहिए, सफाई का विशेष ध्यान रखिए और दूरी बनाए रहिए एक दूसरे से, घर पर ही बैठकर अपनी पूरी तैयारी करते रहिए। ज़्यादा घूमने की, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है जब तक कि मामला पूरा निपट नहीं जाता, जब तक कि इस प्रकार की घटनाओं से कोई ना कोई अच्छी खबर आकर ये घटनाएं खत्म नहीं हो जाती। तो आप लोग अपना ध्यान रखिएगा, सैनिटाइज़र का यूज़ करते रहिएगा, हाथ धोते रहिएगा और छींक खांसी आने पर तुरंत या तो डॉक्टर से संपर्क करिएगा या रुमाल लगाकर अलग उस क्षेत्र से अलग हट जाइएगा। इस प्रकार की हेल्प आपको और साथ ही साथ समाज को कोरोना वायरस के खतरे से बचाएंगी, साथ ही साथ आपको आगे की ओर अग्रसर करेंगी। चलिए बढ़ते हैं हम लोग ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन और आज के अंतिम क्वेश्चन पर। जल्दी से देखिएगा कौन सी आईआईटी में प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र या आपका टेक्नोलॉजी से संबंधित एक नवाचार केंद्र स्थापित किया जा रहा है, ये किस आईआईटी में किया गया है? इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी सबसे बड़े इसके विद्यालय होते हैं, आईआईटी सरकारी संस्था है और ये आपकी हिमाचल प्रदेश में जगह है मंडी, वहाँ पर प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र स्थापित किया गया, जहाँ पर नई नई प्रकार की खोजें, आविष्कार और एक्सपेरिमेंट्स किए जाएंगे। तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का। उम्मीद करते हैं आपको क्वेश्चन पसंद आया होगा। अब दोस्तों हम लोग बढ़ चुके हैं कल के प्रश्न की ओर। आप लोगों को बताना है दोस्तों, जल्दी से आप लोगों ने आंसर किए थे, अब हम बताएंगे किसका आंसर सटीक रहा। काफ़ी लोग आंसर करते हैं कमेंट बॉक्स में, आप लोग भी जरूर करेंगे तो कल की क्लास में आपका नाम लिया जाएगा। चापचार कुट उत्सव हमने आपको बताया था मिजोरम में मनाया जाता है, मिजो जनजाति के द्वारा ये मनाया जाता है, मिजोस या मिजो जनजाति। इसको लेकर काफ़ी लोगों ने सही आंसर किए, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जिन्होंने अपने डाउट्स पूछे वो भी आपके क्लियर कर दिए जाएंगे। अमरेश सिंह जी का आंसर आया 6 मार्च को मनाया गया था मिजोरम में, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। प्रांशु ठाकुर जी ने भी बताया है। वॉइस कम आ रही थी, लेकिन आज की क्लास में बताइएगा वॉइस अब क्लियर आ रही होगी, माइक में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी इसलिए दूसरा माइक लिया है। इसके अलावा शांभवी पांडे जी ने भी बताया है।
कि ये दो दिवसीय पर्व होता है और ये एजवाइल के सुवाना जंगू स्थान पर मनाया जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोगों का। प्रतिमा पांडे जी ने बताया है कि सुपर टेट की क्लास चलाई जाएंगी, वैसे ही जैसे यूपी टेट की क्लास चली थी और आप लोगों ने जैसे उसमें पास किया था वैसे ही आपके सुपर टेट में भी बहुत अच्छे अंक आए हैं, आएंगे। सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। सुरेखा देवी जी, अन्य लोग, प्रगति जी, सभी का धन्यवाद। एक बार कमेंट करके अगली क्लास के लिए आंसर देखेगा। आज की क्लास में कमेंट करके बताइएगा अशरफ गनी किस देश के राष्ट्रपति बनाए गए हैं। अभी हमने आपको परसों की क्लास में बताया था, इन्होंने शपथ ग्रहण कर ली है, तो ये किस देश के राष्ट्रपति बनाए गए हैं। अधिक से अधिक संख्या में आपके आंसर आने चाहिए। क्वेश्चंस कैसे लगे, क्लास कैसी लगी वो भी बताइएगा। अगर वॉइस क्लियर ना आ रही हो तो वो बताइएगा ताकि उसको भी क्लियर किया जा सके। आज की इस क्लास में इतना ही दोस्तों, जुड़े रहिए। Thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।